ओम स्रीगने शायनम दोस्तो एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 दिसंबर शनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन दोला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेस के लिए भी आज आप अवसर ढून सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेस के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के दरश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको कामयाभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूत हो दोस्तो साथ इसाथ कोई अपरत्यासित आय या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आय का अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुनता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथी और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात्मक कारों के प्रिति आज आपका रुजाहन बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दें अपने रचनात्मकता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारेचमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कारेचेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनलाब भी आज आपको हो सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव है अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें कि बढ़ सकती हैं जिसकी वजय से घर में बिखराव का माहुल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंझस बनाए रखने का प्रयास करें तथा एक दूसरे पर भरोसा करते हुए किसीบी कारे को करें अपने जिम्मेदारियों को निभाने का पूर प्रियास करते हुए मा माता-पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें। ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं। जैसे आपके भाई-बेहन, माता-पिता या पडोसी उन्हें सांते प्रदान करें। यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है। बहुत से लोग आपसे कई मांगे रख सकते हैं। इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा। बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं। और आपको जरूरी सफलता एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा हैं आपको बेचेन करेगा। दोस्तो कार रभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे। इसलिए किरोद की आज अधिकता रहेगी। नकारात्म के विचार आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरासी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाव आपके प्रेम जीवन में नकारात्मक रूप से आ सकता है। आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे विकती आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा। दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है। इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका व नावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। साथी साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। विध्यार्तियों के लिए दिन आज का मिला जुला रहने वाला है। दोस्तो आज आपके लिए व्यप सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का शुक मिल सकता है। आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है। दोस्तो समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आ पुजगार के ने अवसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शावधन रहें। की अनहोनी को रोका जा सके शावधन रहें। इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें। साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। पीपल के व्रक्ष की पूजा करें और शाथि साथ ओम शांशने श्चिराए नमाहां। मंत्र का 108 वार बहुती सच्चे मन से स्रदभाब से जाप करें। या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं, समस्त परिशानियों कंत करेंगे, और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी, और आपके स समस्त कारें भगवान शनिदेव के आशिरवाद से भवत याशनि से बनते चले जाएंगे, दोस्तो भगवान शनिदेव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो, सच्छे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अबश्य लिखें, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद